हलो बच्चो कैसे हैं आप सब क्या आपको भी कहानिया सुनना पसंद है तो चलिए सुनते हैं एक नहीं कहानी जुसका नाम है खूनी जील एक बार की बाद है एक जंगल में एक जील थी जो खूनी जील के नाम से प्रसिद्ध थी शांक के बाद कोई भे उस जील के पाणी में पानी पीने के लिए जाता तो वापस नहीं आता था एक दिन एक हिरन जिसका नाम चुन्नू था उस जंगल में रहने के लिए आया उसकी मुलाकात जंगल में जग्गू बंदर से जग्गू बंदर ने चुन्नु हिरन को जंगल के बारे में सब बताया लेकिन वो जील के बारे में बताना भूल गया जग्गू बंदर ने दूसरे दिन हिरन को जंगल की सभी जानवरों से मिलवाया जंगल में चुनु हिरन का सबसे अच्छा दोस्त एक चीकू खरगोश बन गया चुनु हिरन को जब भी प्यास लगती तो वो इस जील के पानी में पानी पीने जाता और शाम को भी उसमें ही पानी पीने जाता एक शाम को वह उस जील में पानी पीने के ले गया तो उसने उसम और आता वो एक मगरमच देख लिया जिसे देखकर वो पड़ी तेजी से जंगल की तरफ भागने लगा रस्ते में उसको जग्गु बंदर मिल गया जग्गु ने चुन्नु हिरन से इतनी तेजी भागने का कारण पूछा चुन्नु हिरन ने उसको सारी बात पताई उस जील में मगरमच क्या कर रहा है उसे तो हमने कभी नहीं देखा इसका मतलब वो मगरमच की सभी जानवरों को खाता है जो भी शाम के बाद उस जील में पानी पीने के लिए जाता है अगले दिन जग्गु बंदर जंगल की सभी जानवरों को लेकर उस जील में गया मगर मच्च की पीट अभी भी पानी के उपर दिखाई दे रही थी सभी जानवरों ने कहा यह पानी के बाहर जो चीज दिखाई दे रही है वो मगर्मच है यह सुनकर मगर्मच कुछ नहीं बोला चीकू खरकोष के दिमाग लगाया और बोला नहीं यह तो पत्थर है लेकिन हम कि वो एक मगर्मच है चीकू खरकोष ने मगर्मच को कहा तुम्हें इतना भी नहीं जानते कि पत्थर बोला नहीं करते इसके बाद सभी जानवरों ने मिलकर उस मगर्मच को जील से भगा दिया और खुशी-खुशी रहने लगे तो इससे हमें क्या सीख मिलती है इस कहानी इसे हमें यह सीख मिलती है कि यदि हम किसी भी मुसीबत का सामना बिना घबराय मिलकर करते हैं तो उससे छुटकारा पा सकते हैं तो अगर आपको भी यह कहानी बहुत पसंद आई हो तो इससे लाइक करें और ऐसी ही और कहानिया सुननी है तो हमारी चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आप ऐसी ही मज़ितार कहानिया सुन सकें